आज मैं आपके साथ साबुत हरे मूंग की बहुत ही टेस्टी, यूनिक, डिलीशियस सब्जी बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। एकदम नए अंदाज में बहुत ही बढ़िया सब्जी बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देर किस बात की। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये एक कप साबुत हरे मूंग लिए हैं, जिन्हें मैंने रात भर के लिए पानी में भिगो दिया था और सुबह इनका पानी निकाल दिया और ये देखिए इस तरीके से फूल कर तैयार हो गए हैं। बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयार हो गए हैं। तो इन्हें भिगोना बहुत ही ज़रूरी है, कम से कम पाँच छः घंटे के लिए इन्हें पानी में भिगोएं, उसके बाद सब्जी के लिए इस्तेमाल करें। तो चलिए अब मैं बताती हूँ क्या करना है। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक मिक्सी का जार और ये जो साबुत हरे मूंग हैं इन्हें हम डाल देंगे मिक्सी के जार के अंदर। और अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक दो इंच का अदरक का टुकड़ा। ये जा रहे हैं चार लहसुन। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। चार लहसुन की कलियाँ मैंने डाली हैं। एक हरी मिर्च को इस तरह कट करके डाल दिया है। अब आपको इसमें पानी नहीं डालना है, जार का ढक्कन बंद करें और इसे पीस कर तैयार कर लें। तो यहाँ पर जो साबुत मूंग थे इन्हें हमने पीस कर तैयार कर लिया है। तो अब इस बोल में मैं इस पेस्ट को निकाल लेती हूँ। बहुत बारीक नहीं करा, हल्का सा दरदरा रखा है। और आपको इस मिक्सी के जार में लगभग एक डेढ़ चम्मच के करीब इस पेस्ट को छोड़ देना है। तो ये मैंने छोड़ दिया है डेढ़ चम्मच के करीब पेस्ट और इसका इस्तेमाल हम ग्रेवी में करेंगे। तो यहाँ पर इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, दो से तीन पिंच हम इसमें हींग डाल देंगे। अब सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। सारे मसालों को अच्छी तरह आपको इसे मिक्स कर लेना है। और बस अब इस पेस्ट को हम अलग रख देते हैं और अब हम बाकी की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर जो दाल का पेस्ट बचा था मिक्सी के जार के अंदर, उसमें हम डाल देंगे एक प्याज, रफली कट करके एक प्याज डाल दिया है। साथ ही इसमें जा रही हैं चार पांच लहसुन की कलियां। बस जार का ढक्कन बंद करें और इसे पीस कर तैयार कर लें। तो यहाँ पर ये हमने हरे मूंग और प्याज लहसुन का पेस्ट तैयार कर लिया है। अब मैंने गैस पर रखी है एक कढ़ाई और इसमें थ्री tbsp oil डाल दिया है। ऑयल को गर्म होने दें। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें आधा चम्मच जीरा डाल दें। साथ ही इसमें जा रहा है एक तेजपत्ता, ये इसमें जा रही है एक काली बड़ी इलायची, चार पांच लौंग और एक चौथाई चम्मच हींग डाल दिया है। सारी चीज़ों को भून लेते हैं मीडियम फ्लेम पर। अब ये खड़े मसाले भुन चुके हैं तो जो हमने प्याज वाला पेस्ट तैयार किया था ना, वो हम इसमें डाल देंगे।
तो सारा पेस्ट डालने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक। तो आधा चम्मच अदरक लिया है, अदरक को मैंने घिस के डाला है। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। इसे लगातार चलाते हुए आपको भून लेना है। जब आप इस तरीके से सब्जी की ग्रेवी बनाकर तैयार करते हैं ना, तो बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। तो यहाँ पर इसे अच्छा डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक हम भून कर तैयार करेंगे। ये देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटर। तो यहाँ पर दो टमाटर को बारीक कट करके लिया है, ये इसमें डाल दिए हैं। साथ ही इसमें जा रही हैं दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा चम्मच जा रहा है हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा कम होता है और इससे कलर अच्छा आता है। एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है और नमक डाल दें स्वाद अनुसार। अच्छी तरीके से मसालों को मिक्स कर लेना है और अब इसे सॉफ्ट होने तक आपको कुक करना है। तो यहाँ पर ये देखिए टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए, मसाला अच्छे से पक रहा है। मैं इसे लगातार चलाते हुए भून रही हूँ और ये देखिए बहुत ही बढ़िया मसाला तैयार हो चुका है। तो इस स्टेज पर मैंने इसमें डाल दिया है पानी। अभी एक गिलास पानी डाला है, पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब मैं यहाँ इसमें एक गिलास पानी और डाल देती हूँ। आप अपने अनुसार सब्जी को जितना पतला या गाढ़ा रखना चाहते हैं उस हिसाब से पानी डाल दें। तो अब हम इसमें उबाल आने देते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर रख देते हैं एक जाली, जो दूध के ऊपर रखते हैं ना वही जाली है, और इसे हल्का सा ऑयल लगाकर मैंने चिकना कर लिया है। अगर आपके पास ऐसी जाली ना हो तो आप नॉर्मल स्टील की प्लेट ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब जो हमने sabut moong का पेस्ट तैयार किया था ना, वो हम इस तरीके से छोटी-छोटी पकौड़ी बनाते हुए इसके ऊपर रख रहे हैं। देखिए जिस तरीके से दाल की मंगौड़ी वगैरह बनाते हैं ना, ऐसे ही आपको ये छोटी-छोटी इसके ऊपर रखते जाना है। इस तरह आपके दो काम एक साथ हो जाएंगे, सब्जी भी अच्छे से पक जाएगी और ये मंगौड़ी भी भाप में अच्छे से पक जाएंगी। इसे कवर कर दें और सात मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। आप चाहें तो इन्हें अलग से भी भाप में कुक कर सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह करती हूँ, दोनों काम एक साथ हो जाते हैं। अब सात मिनट बाद ये देखिए ये अच्छे से तैयार हैं, बहुत ही आसानी से हट जाएंगी। जब ये गरम-गरम हो ना तभी आप ऐसे इन्हें निकाल लेना, बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगी। ये देखिए सारी ये मंगौड़ी तैयार हो गई हैं। अब आप क्या करें, इन्हें आप डाल दें इसी सब्जी के अंदर। तो हम इन्हें डाल देते हैं। इस तरीके से आप भी एक बार अपने घर पर ये sabut moong ki sabji ज़रूर बनाकर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है ये सब्जी और बनाने में भी कोई ज़्यादा झंझट नहीं है। तो यहाँ पर इन्हें सब्जी में डालने के बाद एक बार सब्जी को अच्छे से चला दें और अब इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही कुक होने दें। अगर आपको लग रहा है सब्जी ज़्यादा गाढ़ी हो गई है तो थोड़ा सा गर्म पानी डाल दें। तो इसे कवर कर देती हूँ और लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए इन्हें थोड़ा सा कुक होने दें ताकि से ये जो मंगौड़ी है थोड़ी सॉफ्ट हो जाएँ।
तो यहाँ पर पाँच मिनट बाद ये देखिए सब्जी बहुत ही बढ़िया तैयार है। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डाल दिया है, आधा चम्मच आमचूर पाउडर डाल दिया है, एक चम्मच मैंने ली है कसूरी मेथी, इसे हाथों से ऐसे क्रश करके डालेंगे। गैस का फ्लेम आप ऑफ कर दें और थोड़ा सा इसमें डाल दें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें। अब ये डिलीशियस sabut moong ki sabji हो चुकी है बनकर तैयार। तो बस अब इस सब्जी को आप गर्मा-गर्म सर्व करें। इसे आप पूरी पराठे, चपाती, नान, राइस जिसके साथ भी खाना चाहें ना खा सकते हैं। सुपर टेस्टी सब्जी ये बनके तैयार हुई है। तो है ना एकदम यूनिक सी रेसिपी, तो आप भी अपने घर इसे ज़रूर बनाएं। रेसिपी पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करें।